अकबर उद्धिन उटैन ख्राव थे अपने जहरीले ब यानों से अक्सर चर्चा में रहने वाले हादराबाद के अकबर उद्धिन उवेशी अखवरुद्देन के जहन में कितना जहर भरा है उनकी तक्रियों से अंदाजा लगाया जा सकता है यतारुस्सलाम के दरवाजे हर किसी के लिए खुले थे, खुले है, खुले रहेंगे हर मजलुम, हर जुरतमन फर्यादी अपनी फर्याद को लेकर आ सकता है चाहे वो माते पे तिलक लगाने वाला हिंदू हो या सर पे टूपी पहनने वाला मुसल्मान हो या सर पे पगड़ी बानने वाला सिख हो या इसाई हो या किसी भी मजभ से तालुख रखने वाला हो मनलस इत्धाद المस्लमीन वो दारु सलाम के दरवाजे हर किसी के लिए खुले थे, खुले हैं और खुले रहेंगे जिहां A.I.M.I.M. के चीफ असे सुदिन वेसी के छोटे भाई अकबर उदीन वेसी जिनकी जुबा से एक बार फ़र से जहरी लेप भूल दिये वेसी वो असरा दवाखाने में इलाज करने के लिए आने वालों क्यों हम ये देखकर काड नहीं बनाते के तेरा मधब क्या है हर आने वाले गरीब को हम एक बीमार की नजर से देखते हैं और इस बीमार की बीमारियों को दूर करते हैं आज O.V.C. हास्पिटल में पचास फीसद से जायद बीमार लोग जो अपने बीमारी को दूर करने के उम्मीद को लेकर आते हैं वो गयर मुस्लिम है कसी असद के दुनिया के दो पाई दोनों के ही टागिट पर है मुस्लिम वोड़ आए और हथियार है भड़काउ भाशन मैं एक रहनमा होने की हैसियस से मेरी ये अखलाखी जमुरी वो दस्तूरी जिम्मेदारी है कि मैं सबसे पहले काम करो तो उसका काम करो जो मदलूम है सबसे पहले उसका काम करूँ जो पिछड़ा हुआ है सबसे पहले उसका काम करूँ जो सबसे पीछे है सबसे पहले उसका काम करूँ जो सबसे पसमांदा है जब मैं पसमांदगी को दूर करूँगा पिछड़े पन की कमजोरी को दूर करूँगा एक मजलूम को इनसाफ बिलाओंगा तो जब ही जमूरियत कामियाब होगा